तबात नगिला पंचानि शोज स्वई रामकुमार अठोर जी, इस गाओ के संपानित प्रधान बाहें वही आदा जी, सब्सक्रमार जी, अपमारे दिरों नपाई, अब में वही बाहें, रामसेवग सक्षेना जी, सबी अमारे प्रेव पाल कस्ष्यब जी, प्रेव संकर जी जी जो प्लाग प्रमुक रहे हैं इस गाहों के हमारे राजा राम मात्वर जी जी संदी हमारे बुजुर्गों नोजवान साथियों बहुत देर से आप लोग यहां प्रदिच्चा कर रहे थे कि अभी कलान आने में थोड़ा कोला का जो रास्ता है वहां प्रद्धान है और यह व्युद्धान दस तारीक को चौदा को आप साइकिल के बटन दबाएंगे उत्तर प्रदेश के अंदर जमानी अखिलेश यादो जी समद लेंगे जितने ब्रिच कार्पोरेशन के अधिकारी है ना उस अब यही दोड़े खड़े मिलेगे लिए पुल पेसे चालू कराया है आज उत्तर प्रदेश में इसी सरकार चल रही है जो बस सरकार लग रही है लकि इसकी डामा डोल है यह है बुल इसकी वजह से हमाद को दीज के 2 गंटे से बिलापर से आए है बुल परफपत के साम से उत्तर पर लगिया गया है कर्मचारी नहीं लगे हैं तो ऐसी सरकार को उखाड के फेकना है ना हटाना है कि नहीं हटाना है ये सरकार आपके बच्चों का भविस्व खराब कर रही है हमारा जो युवा है ना युवा आज पूरी तरह से पूरे प्रदेश में जोस के साथ लगा है कि भारती जंता पार्टी को उखाड के फेकना है आप सब लोग भी कोई अपना छोटा कारोबार कर रहा है कोई मजदूरी कर रहा है कोई किसी दुकान पे छोटी नोगरी कर रहा है आप सब के साथ भी बहुत जाती हो रही है कहने के लिए कि आपको कहा कि भाई हम मुफ्त रासन देंगे मार्स तक के लिए लेकिन इस रासन के बदले में कितना आप से लिया जा रहा है बोच कितना आप डाला जा रहा है यह सायद आप लोग कुछ लोग तो समझ रहे हैं कुछ लोग गाओं में नहीं समझ पा रहे हैं आज आप अगर अपने लिए किसी दुकान से कोई सामान खरीते हैं उसकी किमत 200 रुपए हो 500 रुपए हो 1000 रुपए हो या 20 रुपए हो उस पे आप से GST के रुप में कितना बड़ा टेक्स लिया जा रहा है 28 परसेंट का टेक्स आप सीमेंट की एक बोरी खरीते हैं तो कभी तुकानदार से पुझना उस सीमेंट की बोरी पे 100 रुपए पे 28 रुपए टेक्स है 28 रुपए टेक्स लिया जा रहा है आपसे 28% आप गेस का सिलंडर लेते हैं एक सिलंडर कितने का मिल रहा वई एक हजार का है न पहले 400 कुछ रुपए का था जब 435 का सिलंडर था तो ये भाजपा वाले सिलंडर को सर पे रखके कहते थे कि बहुत महंगा है बहुत महंगा है भाजपा वाले कहते थे और आज जब एक हजार का हो गया तो कौन बोल रहा है भाई उस पे